सहारनपुर बेटी ने नहीं की जान की परवाह, बेटी की दिलेरी से बदमाश पस्त, एक बदमाश गिरफ्तार, एक बदमाश फरार। बदमाशों ने डराने के लिए जमीन पर किया था फायर। सहारनपुर में बदमाशों के हौसले भले ही बुलंद हो, लेकिन बेटियों के हौसले बदमाशों के हौसले को पस्त करने में पीछे नहीं है। ताजा मामला सहारनपुर के थाना सदर बाजार क्षेत्र के मिशन कंपाउंड का है, जहां पर मां और बेटी अपनी स्कूटी पर मार्केट से शॉपिंग कर घर वापस लौट रही थी, लेकिन मां बेटी को यह नहीं पता था कि उनके पीछे बदमाश भी लूट करने के लिए लगे हैं। जैसे ही मां बेटी अपने घर के बाहर स्कूटी से उतरी तो बदमाशों ने तुरंत तमंचा दिखाकर महिला के गले में पड़ी सोने की चैन को लूटने की कोशिश की। मां बेटी ने तुरंत शोर मचा दिया और घर से परिजन बाहर आ गए। बदमाशों ने परिजनों को डराने के लिए महिला के पैर के पास जमीन पर फायर किया और अपने वाहन को छोड़कर फरार होने की कोशिश की। जैसे ही बदमाश भागने लगे तो दिलेर बेटी प्रिया ने बदमाश का पीछा किया और काफी दूर जाकर लड़की की आवाज सुनकर लोगों ने बदमाश को घेर लिया, जिसके बाद बदमाश को पकड़ लोगों ने पुलिस के हवाले कर दिया। लेकिन एक बदमाश भागने में कामयाब रहा। हालांकि पुलिस ने फरार बदमाश की पहचान कर ली है और जल्द ही फरार बदमाश को गिरफ्तार करने की बात कही है।
जी, आपका नाम?
प्रिया मलकानी।
प्रिया जी, कल देर शाम कुछ चैन स्नेचर जो लूट की घटना को अंजाम देने के इरादे से आपके घर पे आए थे, क्या पूरा मामला था, किस प्रकार से वारदात हुई थी?
वो पहले तो हमारा किसी दुकान से पीछा कर रहे थे, पीछा करते करते वो हमारे घर तक पहुंच गए और जैसे ही मेरी मम्मा अभी एक्टिवा से उतरी थी और मैं अभी एक्टिवा का एक्टिवा लगाने ही जा रही थी तो पीछे से वो भी हमारे साथ साथ उतरे। उन्होंने मेरी मम्मा को बोला कि चैन उतारिए, तो मेरी मम्मा ने मना कर दिया, तो उन्होंने उन पिस्टल से फायर कर दी उनके पैर के पास और फिर मेरी मम्मा बहुत ज़ोर से चीखी तो अंदर से मेरे सारे फैमिली मेम्बर्स निकल के आए और मेरे बड़े पापा ने मुँह उसके मुंह में चैन देखी तो वो उससे चैन निकालना चाही उन्होंने, तो फिर उन्होंने उसके उनके ऊपर भी पिस्टल से फायर करना की कोशिश करी, बट फायर हुई नहीं क्योंकि उनकी गोली अटक चुकी थी। और क्या कहते हैं, फिर मेरी बुआ ने उनको धक्का दिया तो उनकी बाइक और एक्टिवा गिर गई। इतने में एक चोर तो भाग चुका ही था, दूसरे चोर ने मतलब अपनी बाइक लेकर भागना चाही तो नहीं भाग पाया, तो फिर वो भी पैदल भागने लगा। दोनों पैदल भागने लगे तो मैं भी उनके पीछे भागती भागती गई। फिर मुझे किसी ने लिफ्ट दी तो न हम विशाल मेगा मार्ट तक उनके पीछे पहुँचे लिफ्ट से। फिर उन भैया और मैंने हेल्प हेल्प करी, चोर चोर बोला तो बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए और फिर हमने पीछे भागते भागते ढमोला के पुल तक उसके पीछे भागे। फिर उसने रेलवे लाइंस क्रॉस कर ली, वहाँ पर जाकर उसने फायर करी तो सारे गांव वाले आ गए थे और फिर उन्होंने हमारी हेल्प करी उसको पकड़वाने में और इत, इतने में वो पकड़ा गया, पर उससे कोई कोई चीज़ अभी तक बरामद नहीं हुई है। और फिर इतने में हमने पुलिस को कॉल करा तो फिर पुलिस आई और फिर हम फिर वो चोर पकड़ा गया और एक तो भाग ही चुका था।
जैसे वो फायर करके भागा, डर नहीं लगा आपको बिल्कुल भी? जैसे उसके हाथ में पिस्टल थी, यहाँ पर भी आपके घर के बाहर उसने फायर किया, आप उसके पीछे भागी, दौड़ी उसके पीछे और उसको पकड़वाया, क्या किस प्रकार से ये सब कुछ किया?
मैं चाहती थी जो वारदात मेरी मम्मा के साथ हुई है, जो उसने हमारे साथ करा है, मैं चाहती थी वो किसी और के साथ ना हो और मुझे पूरा यकीन था कि मैं उसे पकड़वा कर ही रहूँगी और मैंने सबसे हेल्प ली, गांव वालों ने बहुत हेल्प करी मेरी उसको पकड़वाने में और बाय गॉड ग्रेस हमने उसे पकड़ ही लिया था।
लोकमाल घुमा थोड़ा सा, लोकमाल। अब जैसा पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया है, दूसरा साथी जो है वो भी पकड़ में आ ही जाएगा पुलिस की। अब क्या डिमांड है आपकी, क्या मांग करते हैं?
हम मैं यही चाहती हूँ कि उन्हें अच्छे से सज़ा मिले और जो वो भी उनकी गैंग है वो भी पकड़ी जाए और मैं कहती हूँ कि अच्छी बात है वो पकड़े गए ताकि वो किसी और के साथ ऐसा ना कर सके जो उन्होंने हमारे साथ करा है।
जिस प्रकार से आपने एक बहादुरी का परिचय दिया है महिला होने के कारण, खासकर महिलाओं के लिए क्या संदेश देना चाहिए खासकर ये?
मैं महिलाओं के लिए यही संदेश देना चाहती हूँ कि बिल्कुल भी मत डरें, अपनी स्किल्स दिखाएं, जो भी आपके अंदर नारी शक्ति है उसे बाहर लेकर आएँ और अच्छे से डट कर सामना करें। बिल्कुल भी मत डरें क्योंकि अगर हम डरेंगे वो और हमें डराएंगे।
ठीक।
जो रात चैन स्नेचर चैन स्नेच का भाग रहा था, एक युवक जो है मौके से गिरफ्तार किया गया, पकड़ा गया।
कल अ, करीब शाम चार बजे थाना सदर बाजार स्थित मिशन कंपाउंड मोहल्ले में एक महिला अपने बेटी के साथ जा रही थी, तो उसके साथ मोटरसाइकिल सवार दो बदमाशों ने चेन स्नेचिंग की घटना की। चेन स्नेचिंग पूरी कर नहीं पाए, आधी चेन ही टूट के उनके महिला के हाथ में रह गई, आधी चेन लेके बदमाश जैसे ही भागे हैं। महिला ने वहाँ शोर मचाया है। शोर मचाने के बाद उधर से पब्लिक भी आ गई है, पुलिस भी आ गई है, घेराबंदी किया है बदमाश की। बदमाश वहीं मोटरसाइकिल छोड़ के भागे हैं दोनों। तो बदमाश की मोटरसाइकिल मौके मिल गई और एक बदमाश को भी दौड़ा के गिरफ्तार कर लिया गया। एक बदमाश भगा हुआ है जिसकी पहचान हो गई, उसकी गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं। बदमाश के जो गिरफ्तार बदमाश हुआ उसके पास से एक पिस्टल भी मिली थी जिससे उसने फायर भी किया था, हवाई फायर किया था डराने के लिए। ये अच्छे बदमाश हैं, इनके इनकी क्रिमिनल हिस्ट्री है, इस पर हम कड़ी कार्रवाई सुनिश्चित कर रहे हैं।
सर, जो पकड़ा गया है अपराधी, जो चोर था, क्या कुछ उससे पता लगा है, वो बताया उसने इससे पहले कहाँ कहाँ जा?
ये हाँ, उसके कई आपराधिक मुकदमे उसके ऊपर पहले से दर्ज है। रहने वाला हरिद्वार क्षेत्र का है, उत्तराखंड प्रांत का, और यहाँ वारदात के इरादे से आया था। दूसरा साथी उसका यही लोकल था, कुतुब शेर का रहने वाला, जिसकी तलाश हम अभी कर रहे हैं और इसमें हम कड़ी से कड़ी कार्रवाई सुनिश्चित कर रहे हैं।